रितिक हमारे साथ है इनकी उमर है 22 और ये कैनड़ा में जॉब करते हैं इनको डिस्क की प्रॉब्लम हुई है और उसका ट्रीटमेंट कराने ये इंडिया आए है रितिक शुरू से मेरे को बताओ कव से पहली बार दिक्कत हुई आपको मैं जाता था तो जो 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 मैं जाता था तो बैल्ट को मैं जाता था कि बैल्ट को जाता कि बैलो बैल्ट को जाता था तो बैल्ट को जाता था तो बैल्ट को बैल्ट को जाता वेट को तो वो एक्सेल में लगाई तो उसके बाद नेक्टे जब मैं सुबह उठा रातो कुछ निए वोजन कुछ पता मिं चला दो को सुबह उठा ब्रस कर लगा तो इसा दर्द हुआ काफ में यह 2016 के वाई श्टीन जून उस्टेम लैगने पेन हुआ तो उसके लोकल दिखाया मुसल पेन की किसने दवाई जे दी ऐसे तो फिर अमराई दवाई थी सेप्टेंबर में जापूर से तो वहां पता लगा थी ऐल फाई एसवन डिस्क बाजियर तो इस तीन साल में क्या रहा क जांतार दर्द है भीच में ठीक हो जाता या फिर हो जाता है तो तरह सखर भी नमटरीम करो जो हो झाटिए तो ज़ी में आप कोई भी काम कर रहे हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं आपको खड़ने दिक्कार से वहां जोब थी अब किती दे खड़ा उपाते हैं खड़ा होता है आदा गंटा पैंटेश में उसके बाद तर निचे फिल दखे से खड़ा दूगा उदर यहां तक आजेगा फिर बैठने ही पड़ेगा एक गंटे बाद तो वहां काम हता है तीन चरह ल को के लाइश दे आगे खड़ा तरह दो में लश्ट स्ट्रेच कर ली थी फिर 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 श्ट्रेच कर ली आसे मनलों मुश्की नहीं काम की सारा तो अब चुट्टी लेकर सिफ ट्रीट्मेंट कराने आए हैं एक सवाल पूजाओं कि वहां हम सब सोचते हैं कि जो वेस्टन कंट्रीज हैं वहां ट्रीट्मेंट यहां से फार बेटर है तो आप ट्रीटमेंट करानी हां कि अधां मैंने दिखाए चैक्रवाद सब कुछ किया था तो उन्हों ने पुर्पी कर लो ने तिन चाशाँ लिए कुछ ठीवी हो गया है उसे इस्टील वह जास फिर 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 कि एक तो है कि पेशेंट के जॉब में प्रॉलम आ रही है ऐसा नहीं है कि उनको कोई सीवियर पेइन है या कोई ऐसे इंजेक्शन लेने की जड़ रहता है लेकिन एक यंग आदमी जो अपना काम कर रहा है उस फेज में पेशेंट को इन लोगों को ज्यादा काम करना पड़त है 22-25 की एज में हम मैक्सिम काम करते हैं इस्टैबलिश होने के लिए लेकिन वो काम नहीं कर पा रहे हैं दूसरी चीज कि यह एक तरह से कॉंप्लिमेंट है इंडियन मेडिकल फैसिलिटीज को कि लोग इतने जो एडवांस्ट कंट्रीज है वहां रहते हैं लेकिन ट्रीट वहां पर ताप उसमें खड़ा जाता हैं उसको रोक के बाजम हो जा पर आदा ना मिज्टीग नि करा जा जाती हुआ है तो मुझी जाते हैं दो तुर एकम काम करते हैं तो पहले आपको या इतनी देर बैठा हो जाएगा नहीं तो दर्द हो जाए हैं आती बारी मैं दो बं क्या से करूंगा तो आइठिंक यह एक अवेरनेस का ही हिस्सा है कि हम अब क्वालिटी ओफ लाइफ की तरफ जनली कुछ साल पहले तक बात करें तो लोग सेजरी तब कराते थे जब हालत बिल्कुल खराव हो जाते लेकिन अब हम क्वालिटी ओफ लाइफ की बात करें तो करने वाला प्रमात है तो आज हम एंडोस्कोपिक सेजरी कर रहे हैं रितिक की इनका अभी हम एक्टिविटीज देखेंगे कि कितने तकलीफ है इनको और इसे सिंगल स्टिच सेजरी इसमें पेशेंट इवनिंग में ही आफ्टर सेजरी चार गंटे के बाद ही सेजरी के पेशिंट वाकिंग शुरू कर देते हैं और इनकी जो भी प्रोग्रेस रहेगी हम आपके साथ शेयर करेंगे थैंक्यू सिंग रितिक को मेंली जो पें है वो लेट साइड में है अभी रिसेंट्टी राइट में शुरू हुआ है पहले हम राइ इनको फिर वो पें शूटिंग पें होता है जिसको शैटी का कहते है और यह बड़ा टिपिकल फीचर है स्लिप डिस्क का जैसे मैं आपको दोनों तरफ हाथ लगा रहा हूं आपको बराबर फता चल रहा है कहीं पे सुन तो नहीं लग रहा है नहीं जी अंग उटे का ऊपर कि जोड़ लगाई अभी तक इनको कोई सेंसरी और मोटर डेफिसित नहीं है अभी तक कोई ऐसा डेफिसित नहीं है इनको कोई भी वीकनेस नहीं है या पैर सुन नहीं है इनकी रिकवरी बहुत अच्छी होगी बहुत सारे पैशन हमारे पास लेट स्टेज पर आते हैं जब पैर सुन होना शुरू हो जाता है या फूट ड्रॉप हो जाता है या यूरेन में प्रालम आनी शुरू जाता है उन पैशन के रिकवरी स्लो भी रहती है और कई बार स्पाइनल कॉर्ड कहते हैं आप देखेंगे कि नॉर्मल डिस्क में जो स्पेस होता है बिट्विन दस्पाइनल कॉर्ड एंड डिस्क काफी खाली जगा होती है ताकि स्पाइनल कॉर्ड में अच्छा सर्कुलेशन हो सको है जब हम L5-S1 पर आते हैं तो आप यह देखेंग है L45 जिसमें आप देखेंगे कि यह पूरी डिस्क है यह एक्जिल सेक्शन में देख रहे हैं और यह जो सर्कल है यह स्पाइनल कॉर्ड है तो आप देखेंगे काफी बड़ा स्पेस है यह वाइट स्पेस काफी बड़ा दिख रहा है अब हम आते हैं L5-S1 पर जहां पेश तो आप देखेंगे कि राइट साइड में भी और लेफ्ट साइड में भी रास्ता बना हुआ है जिससे हमारी नर रूट्स जाती है इधर राइट लेग में जाती है और यह लेफ्ट लेग में जाती है अब वापस आतने L5-S1 में यह आप देखेंगे कि राइट का रास्त और लेफ्ट का रास्ता दोनों बंद हो गए हैं जिसको हम जो रास्ता बनता है नरूट के लिए जो कैनाल होती है दोनों ब्लॉक्ट है इसलिए रितिक को दोनों लेग्स में पेन है चलो तीन-चर वर चलो जल्दी जल्दी फास्ट हाव 12,000 खुझ को ज वाँ के हाज ब्लॉक्र को जाता है वर फिर कोई भर्षानी को जाता है रिल्म करता है ब्लॉक्ट क्यों जाता है जाता है। तो सेजरी के बारा गंटे के बाद रितिक सीडी चड़ रहे हैं, और मामल वॉक कर रहे हैं, टाइलेट जा रहे हैं अपने आप, कोई पेन नहीं है, अगर हम उपन सेजरी करते हैं, तो इतनी जल्दी ये अक्तिविटीज हम शुरू नहीं करते हैं, बेन होता है, और इनके कोई स्टिचीज नहीं है, कोई स्टिच नहीं है, तो युरेतिक का आप इंसीजन देख सकते हैं, जस्ट ए फिंगर ब्रेट, जस्ट वन सेंटीमेटर क कोई स्टिच नहीं है, और आज इनका अभी कल शाम को सेजरी हुई है, फिर फार्ली फॉर्टीन आर्स अफर सेजरी और इनको कोई प्रॉलम नहीं है, बिना सपोर्ट के चल रहे हैं, कोई पेन नहीं है, और बैटने में जो इनको कलॉडिकेशन थी, जो लग में पेन हो रह यह वज दे embras good Yes, Really good को में आध थी ताम सत्वा में 35 मिनट बैठा हूं, वहाँ दे काई और ऑन रहा हैं तो आपने बैठ के झाए है राथ करो आध को यहाँ है तो अब भी आपने कर देका है तो भी कर सकते हैं अब भी कर सकते हैं अब जगह दो तड़ा लेखने के लिए पेशेंट बेसिकली अपना SLR टेस्ट खु़ी कर रहे हैं अपने आप टेस्ट कर लेते हैं कि हमें कितनी आराम है अब अब इस लाग में सिविर पेन उपर गपते ही अब अब आपको अब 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 आपको अब पिछे तक था बिर्साब कुछ निया अब बिल्कुल है तो पेशेंट ने पांच भंटे के बाद यह सारी अक्टिविटीज हमारे चेक करने से पहले खुद ही चेक कर ली हैं बैठो जब बैठो प्लीज तो इसमें बड़ी बात मेरे को यह लगी कि श्रजरी स्थे पहले ही पेशन्ट और फैमली श्रजरण से जादा कॉंफिडेन्ट थे यही सबसे बड़ा दिद्र स्क तो किल के लिए कि हमसे जञदा कॉंफिडेन्स पेश्यन को होता है और हमारी कोशिश यह है कि यह awareness हम लोगों को इसलिए ते रहे हैं कि आप लोगों में हमारे पस आने से पहले इतना confidence हो कि हमें ठीक होके जाना है तो यह सबसे बड़ी ताकत है जो willpower और जो अंदर से positivity आप लेके आते हैं तो मुझे उमीद है कि very soon आपने मुझे आना कि मिल सकते हैं आफटर सर्जरी तो मैं इनके पास गया माला कैसे ठीक ठीक है यह उनने मुझे कहा कि अब भी बस मेरे को लेकर जाएंगे सर्जरी के लिए और इन एक्चुल सर्जरी हो चुकी थी इनको मैं बिलीव निए नर्स से बुच्चा है नर्स अभी होगी ना वह बली एक बार तो होगी है पतल लगा सर्जरी में आम तोर पे यूरिन के लिए हम कैथेटर डालते हैं लेकिन एंडोस्कोपी इत्ती शौर्ट और सिंपल सेजरी है कि इसमें यूरिन के ट्यूब हम इस बात मुझे बताए कि इनको राइट लग में थोड़ी सी नमनेस लग रही है आज तो मैं उसको एक्स्क्लेन करना चाहता हूं कि जब हम नर्स की हैं अंदर डिस्क को निकालते हैं तो नर्स को साइड में हमें रिट्रेक्ट करना परता है उस रिट्रेक्शन में कई बार क्योंकर नर्स बड़ी सेंस्टिव होती है उसको जड़ा सा भी हम टच करते हैं तो वह कुछ टाइम के लिए अपना फंक्शन थोड़ा सा पांच ये दस पसंट कम कर देती है उसकी वज़े से नमनेस रहती है और मुझे उमीदत दो चार पांच दिन में वीक ये नमनेस चल झार रखोड़ दिन खी ये आजिख विए खांच दिन में वीक ये आव जैजार वीक ये को पांच दिन में वीका मुटे है